प्रिय छात्र छात्राओं, आज हम हिंदी साहित्य के द्वितीय प्रश्न पत्र के अंतर्गत, अर्थात कहानी संकलन के अंतर्गत यशपाल द्वारा रचित पर्दा कहानी का अध्ययन करेंगे। यशपाल मार्क्सवादी विचारधारा के चिंतक के रूप में जाने जाते हैं। उनकी विचारधारा का प्रभाव उनकी रचनाओं पर स्पष्ट झलकता है। उन्होंने तत्कालीन राजनीति में सक्रिय भागीदारी निभाई है। दादा कॉमरेड, देशद्रोही, पार्टी कॉमरेड, मनुष्य के रूप, झूठा सच, बारह घंटे आदि उपन्यास, ज्ञानदास, फूलों का कुर्ता, पिंजरे की उड़ान, तुमने क्यों कहा मैं सुंदर हूँ, चिंगारी आदि कहानी संग्रह, चक्कर क्लब, न्याय का संघर्ष, बात बात में निबंध संग्रह, राह बीती, लोहे की दीवारों के दोनों ओर यात्रा वृतांत आदि उनकी प्रसिद्ध रचनाएँ हैं। उन्होंने गद्य की विधाएँ यानी कहानी, निबंध, उपन्यास सभी पर अपनी लेखनी चलाई है। यशपाल ने अपनी कहानियों में सामाजिक यथार्थ का बखूबी चित्रण किया है। उनकी कहानियों का कथानक यथार्थ जगत से संबद्ध होता है। अतः उसमें ना तो आदर्श की स्थापना का प्रयत्न रहता है और ना कल्पना का समावेश। उनकी जो कहानियाँ हैं वो सामाजिक रूढ़ियों को नकारती हैं, अस्वीकार करती हैं तथा नैतिक आदर्शों पर व्यंग से संबंधित कहानियों में उन्होंने प्रतीक पद्धति का उपयोग किया है और ये कहानियाँ भी बहुत ही सुंदर और मार्मिक बन पड़ी हैं। उनकी ज़्यादातर कहानियाँ सामाजिक स्वतंत्रता की धारणा से बंधी हैं और उद्देश्यपूर्ण है।
और उनकी कहानियों के मुख्यतः जो विषय हैं, वो आर्थिक विषमता, नैतिकता तथा यौन भावना आदि हैं। वे कहानियों में समाज की झूठी नैतिकता के खोखलेपन पर व्यंग करते हैं। इस कारण उनकी कहानियों की जो कथा वस्तु है, उसका जो कथानक है, जो सार है, जो सारांश है, वो बहुत ही चुस्त, व्यंजक और यथार्थ चरित्रों पर आधारित दिखाई देता है। इसी क्रम में हम उनकी कहानी पर्दा का अध्ययन करेंगे। पर्दा कहानी में यशपाल जी ने एक निम्न मध्यम वर्गीय परिवार के आर्थिक खोखलेपन का चित्रण किया है। चौधरी पीर बख्श के दादा चुंगी महकमे में दरोगा थे। इस कारण उनकी आर्थिक स्थिति उन्नत थी, आर्थिक स्थिति ठीक ठाक थी, परंतु उनकी मृत्यु के उपरांत पारिवारिक सदस्यों की वृद्धि होने से चौधरी पीर बख्श को अपना जो पुश्तैनी मकान था वो छोड़ करके सितवा की कच्ची बस्ती में रहना पड़ा। सितवा की कच्ची बस्ती में चौधरी ने दो रुपए मासिक किराए पर मकान लेकर रहना शुरू किया। वे सफ़ेद पोश बने रहने की अभिलाषा से एक कारखाने में अट्ठारह रुपए मासिक वेतन पर मुंशी बन गए थे। यही उनकी रोजी रोटी थी, यही उनका आय का ज़रिया था। परिवार की मर्यादा का, परिवार की मान सम्मान का अधिक ध्यान रखने से चौधरी अपने दरवाजे पर पर्दा लटकाए रहते थे और यही वह पर्दा है जो उनके घर की अत्यंत दयनीय और आर्थिक दशा को, उनकी स्थिति को छिपाने का माध्यम था।
पांचवें बच्चे के जन्म के बाद उनकी पत्नी की तबीयत खराब हो गई थी और इधर उनकी आर्थिक स्थिति और भी पहले से बदतर हो गई। ऐसी विषम परिस्थिति में चौधरी ने पंजाबी खान बब्बर अली खां से चार रुपए उधार लिए या उससे यह धनराशि कर्ज में लिए और चार आना रुपया प्रति माह ब्याज तय करके एक रुपया प्रति माह की किस्त से आठ महीने में सारा कर्ज चुकाना तय किया था। लेकिन ऐसा चौधरी पीरबख्श कर नहीं पाए। सात महीने तक तो प्रति माह की किस्त से आठ महीने में, सात महीने तक तो पीरबख्श ने किस्त की अदायगी किसी प्रकार कर दी। हालाँकि इस किस्त को अदा करने के लिए पीर बख्श को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ा, लेकिन बब्बर अली के सामने और कोई चारा भी नहीं था। लेकिन आठवीं किस्त का प्रबंध पीर बख्श नहीं कर सके या समय पर उसका भुगतान नहीं कर पाए। बब्बर अली खां वादे के मुताबिक सात तारीख को रुपया लेने आया, परंतु उस दिन पीर बख्श मंडी से अनाज लेकर देर से घर पहुँचा। फिर दूसरे दिन पीर बख्श अपना रुपया लेने के लिए आया तो भी उसने, चौधरी ने उनसे चार दिन की मोहलत मांग ली और पीर बख्श ने उसको मोहलत दे दी। वादे के मुताबिक बब्बर अली खां चार दिन बाद फिर पैसा लेने के लिए आया।
उसने बड़ी ही कठोरता से, बड़े ही कठोर आवाज़ में चौधरी को फटकारा तथा उससे कहा कि जो रुपया मैंने तुम्हें उधार दिया है, उसे तुम मुझे दे दो। पीर बख्श की आर्थिक स्थिति अधिक अच्छी न होने के कारण वो बहुत विवश था। तो चौधरी ने अपनी मजबूरी बताकर खान की खुशामद की, परंतु वह खान किसी भी तरह नहीं माना। खान ने चौधरी को कई गालियाँ दी और गुस्से में भरकर, क्रोध आवेश में भर करके चौधरी पीर बख्श की ड्योढ़ी पर जो पर्दा लटका रहता था, जो उसके द्वार पर टंगा रहता था, उस पर्दे को उसने गुस्से में आकर के हटा दिया, झटक दिया। जैसे ही ड्योढ़ी से पर्दा हटा, चौधरी डगमगा करके वहीं पर गिर गया, क्योंकि उसके घर की जो इज़्ज़त आबरू थी, वो सबके सामने स्पष्ट हो गई। तब उपस्थित भीड़ ने आँगन में घर की अर्धनग्न औरतों को देखकर शर्म से आँखें फेर ली। खान को भी इस वास्तविकता का पता नहीं था। उसे ये सब नहीं जानकारी थी कि पर्दे के अंदर जो उसका घर परिवार है, वो इतनी विकट परिस्थिति में जीवन यापन कर रहा है। खान भी उस नग्नता को देख करके ग्लानि और निराशा से भर गया और पर्दे को वापस आँगन में फेंक करके लाहौल बिला कहता हुआ वहाँ से चला गया। चौधरी पीरबख्श धीरे धीरे जब होश में आए तो पर्दे को आँगन में पड़ा देखकर भी उसे ड्योढ़ी पर पुनः लटकाने का साहस न कर सके, क्योंकि वह पर्दा जिस भावना का अवलंब था, वह अब मर चुकी थी। वह पर्दा जिस उद्देश्य से टांगा गया था, वो अब सबके सामने स्पष्ट हो चुका है। इस कारण वो पर्दे को पुनः उस पर नहीं डाल सका। इस घटना के साथ ही जो कहानी है, उसका अंत होता है। इस प्रकार जो यशपाल जी हैं, उन्होंने इस कहानी में इस निम्न मध्यम वर्ग की जो आर्थिक खोखलापन है, उसका चित्रण किया है। धन्यवाद।